सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए हमारी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। Team India इन दिनों लगातार क्रिकेट मैच खेल रही है। वहीं यह टीम अभी विश्व में सबसे अधिक क्रिकेट खेल रही है। चैम्पियन ट्राफी के बाद जहां अभी बाकी टीम खिलाड़ियों को आराम दे रही है, वहीं भारत मैच खेलकर अपनी रैंकिंग सही कर रहा है। वैसे यह तो निश्चित है कि इन्डियन टीम लगातार 2019 के विश्व कप की तैयारी कर रही है। तो आइए आज हम आपको उन छह इंडियन खिलाड़ियों के नाम बताने जा रहे हैं जिनको विश्व कप 2019 की इंडियन टीम में जरूर होना चाहिए, वरना Team India का जीतना मुश्किल हो जाएगा। धोनी को अगले विश्व कप की टीम में जरूर होना चाहिए। अगर धोनी उस टीम में नहीं होंगे तो आप अभी से लिख लीजिए कि भारत सेमीफाइनल से पहले ही बाहर हो जाएगा। धोनी का अनुभव और ताकत दोनों उस विश्व कप में काम आने वाली हैं। आपको बेशक अजीब लगे, लेकिन Yuvraj Singh को भी विश्व कप 2019 की टीम में मौजूद होना चाहिए। अभी अगर युवराज के विकल्प न खोजकर इनकी फॉर्म पर काम किया तो सबसे अच्छा होगा। वैसे तो कप्तान होने के नाते कोहली 2019 की विश्व कप टीम में जरूर होंगे। यह खिलाड़ी अगले विश्व कप में तय करेगा कि Team India किस नंबर तक का सफर तय कर पाती है। hardik Pandya को भी साल 2019 की विश्व कप टीम में जगह मिलनी चाहिए। यह ऑलराउंडर कई मौकों पर Team India के लिए काफी अच्छा काम करता हुआ नजर आने वाला है। तेज गेंदबाजी में कोई हो या ना हो, लेकिन Jaspreet Bumrah को जरूर होना चाहिए। निश्चित रूप से कई मैच भारत के ऐसे होंगे जहां आखिरी पलों में निर्णय होना होगा, तब बुमराह से अच्छा कोई और खिलाड़ी उस जगह नहीं हो सकता है। आपको बेशक हैरानी हो, लेकिन चहल भी 2019 के विश्व कप में एक अहम रोल निभाते हुए देखे जाएंगे। आप कितनी भी कोशिश कर ले, लेकिन इसके बिना जीतना मुश्किल होने वाला है। तो यह छह खिलाड़ी अगले विश्व कप 2019 में अगर Team India के अंदर नहीं होंगे तो निश्चित रूप से Team India का विश्व कप जीतना मुश्किल होगा। बाकी के पांच खिलाड़ी कौन होने चाहिए, यह आप हमें कमेंट बॉक्स के जरिए जरूर बताइए। इसी तरह की बेहतरीन खबरों के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए।